Hi guys and welcome back to the channel Deepak Yadav Education. Welcome to the Daily Hindu News and EditorialAnalysis of 8th of July 2021. तो गाइज आज है तारीख 8 जुलाई 2021 और है थर्सडे। देखेंगे आज का the Hindu complete newspaper. The Hindu complete newspaper को एनालाइज करेंगे, बट लेक्चर में आगे बढ़ने से पहले अगर आप लोगों को ये कंप्लीट न्यूज़पेपर का पीडीएफ चाहिए तो क्या करना है, सबसे पहले डाउनलोड करना है टेलीग्राम और फिर जाकर सर्च बॉक्स में टाइप करना है Deepak Yadav education. As you can see guys, आप लोगों को ये वाला चैनल मिल जाएगा, उस पर क्लिक करना और जाकर इस चैनल को ज्वाइन कर लेना। देखो, अगर आप लोगों को इस तरीके से ये चैनल नहीं मिलता है तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप सभी लोगों को टेलीग्राम का लिंक दिया गया है, वो लिंक इसी चैनल का है। जैसे ही आप उस पर क्लिक करोगे ऑटोमेटिकली ये चैनल ओपन हो जाएगा, इसको जाकर ज्वाइन कर लेना। Now join करने से फ़ायदा क्या होगा, यहाँ पर आपको डेली बेसिस पर द हिंदू न्यूज़पेपर मिल जाता है, Daily Current Affairs के वीडियो का पीडीएफ मिल जाता है, डेली बहुत सारे डिजिटल नोट्स मिल जाते हैं और ये सारी चीज़ें मिलती हैं बिल्कुल फ्री में, तो जाकर इसको ज़रूर ज्वाइन करना। नाउ बढ़ते हैं आगे, और आगे बढ़ने से पहले हमेशा की तरह हम लोग अपने लेक्चर को एक मैप के क्वेश्चन के साथ स्टार्ट करेंगे। तो आज आप सभी लोगों को मैप में जाकर देखना है अल्बेनिया को, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये, अच्छे से मैप में देखना कहाँ पर है एग्जैक्टली लोकेटेड, इंडिया के कंपैरिजन में कहाँ पर है, और फिर उसके बाद आकर नीचे कमेंट सेक्शन में टाइप करना जिससे कि आप लोग इसको लंबे समय तक याद रख पाओगे। तो चलो शुरुआत करते हैं। यह है आज का सबसे पहला आर्टिकल और एक मोस्ट इंपॉर्टेंट ये आर्टिकल होने वाला है, क्योंकि जो ये कैबिनेट है इसके अंदर काफ़ी सारा बदलाव हुआ है। बहुत सारे जो मिनिस्टर्स हैं उन्होंने रिज़ाइन किया और उनकी जगह नए मिनिस्टर आ चुके हैं। तो मतलब जो सरकार है उसके अंदर बहुत सारे बदलाव हुए हैं। जैसे कि आप आपको अभी तक मालूम होगा जो हेल्थ मिनिस्टर है वो कौन है, हर्षवर्धन साहब हैं, लेकिन अब यहाँ पर उन्होंने रिज़ाइन कर दिया है और उसकी जगह एक नए मिनिस्टर आ चुके हैं। उसके साथ और भी बहुत सारे मिनिस्टर्स ने रिज़ाइन किया है, तो उसके बारे में डिस्कशन किया गया है। अभी यहाँ पर आप देख पाओगे जो ये कैबिनेट है इसके अंदर जो भी यहाँ पे 43 मिनिस्टर्स हैं, इन 43 मिनिस्टर्स में से 36 आपको नए चेहरे देखने को मिलेंगे, 36 नए लोग चुने गए हैं अलग अलग मिनिस्ट्रीज़ के लिए, तो उसकी लिस्ट आपको ये पूरी की पूरी मिल जाएगी। इस आर्टिकल को आपको स्टोर करके रखना है हमेशा आपके पास, क्योंकि ये काफ़ी इंपॉर्टेंट आर्टिकल होने वाला है। तो यहाँ पे आप देख पाओगे हमारे प्राइम मिनिस्टर ने ये सारी चीज़ें देखी हैं और लगभग 12 मिनिस्टर्स ने अपना रिज़ाइन किया है। उसके अंदर हमारे हेल्थ मिनिस्टर हर्षवर्धन साहब भी हैं रिज़ाइन करने में, ठीक है। अब यहाँ पे हेल्थ मिनिस्टर जब ये हर्षवर्धन चले गए तो फिर इसके जगह पर कोई और आएंगे, बिल्कुल। तो यहाँ पे नए हेल्थ मिनिस्टर होने वाले हैं, वो हैं एक, आप कह सकते हो कि ये एक कैबिनेट मिनिस्टर होंगे मनसुख मांडविया, ठीक है। तो यहाँ पर ये आप कह सकते हो एक नए हेल्थ मिनिस्टर भी होने वाले हैं। उसी के साथ और भी बहुत सारे मिनिस्ट्रीज़ के अंदर बदलाव हुआ है, उसको तो हम डिस्कस करेंगे ही, लेकिन उससे पहले मैं आपको एक कुछ इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट बता देता हूँ जो कि हमारे पॉलिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। एक होता है काउंसिल ऑफ मिनिस्टर और दूसरा होता है कैबिनेट। इन दोनों के बीच का डिफरेंस समझ लो, क्योंकि कैबिनेट के अंदर ही बदलाव किया गया है, ठीक है। अब होता क्या है, आप देख पाओगे काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स के अंदर ये एक बहुत बड़े लेवल पर देखने को मिलता है। काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स में सारे मिनिस्टर्स होते हैं, इनफैक्ट जो कैबिनेट वाला होता है वो भी आपको काउंसिल के अंदर देखने को मिलेगा।
उसके साथ जो minister of state and deputy है वो भी होते हैं। तो ये जो जो भी छोटे मिनिस्टर्स होते हैं वो सब आपको यहाँ पर देखने को मिल पाएंगे। छोटी मिनिस्ट्रीज जो भी मिनिस्ट्री के अंडर मिनिस्ट्री आती है वो सब भी आपको काउंसिल ऑफ मिनिस्टर के अंदर देखने को मिल पाएगी, ठीक है। उसके बाद काउंसिल ऑफ मिनिस्टर एक कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है, ध्यान रखना है। प्राइम मिनिस्टर जो है यहाँ पर कंसल्टेशन वगैरह करते रहते हैं, मीटिंग्स वगैरह इनकी बहुत कम होती हैं काउंसिल ऑफ मिनिस्टर की, क्योंकि काउंसिल ऑफ मिनिस्टर में बहुत ही ज़्यादा मेंबर्स आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है। उसी के साथ यहाँ पे जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स है ये रिस्पॉन्सिबल होती है टुवर्ड्स द लोअर हाउस, यानी कि आप कह सकते हो लोकसभा की तरफ यहाँ पर ये ज़्यादातर रिस्पॉन्सिबिलिटी दिखाती है। उसी के साथ यहाँ पर 60 से 70 मिनिस्टर्स आपको देखने को मिल जाते हैं। वहीं दूसरी तरफ बात करते हैं हम लोग कैबिनेट मिनिस्टर की, तो ये जो कैबिनेट है यहाँ पर आप कह सकते हो ये एक पार्ट है काउंसिल ऑफ मिनिस्टर का, जैसे कि अभी हम लोगों ने डिस्कस किया है। कैबिनेट मिनिस्टर का लाया गया था फोर्टी फोर्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट 1978 के थ्रू, ये चीज़ नोट डाउन कर लेना। देन उसके बाद यहाँ पर और क्या चीज़ें हैं, जैसे कि ये कैबिनेट है, ठीक है। यहाँ पर आप लोग देख पाओगे बहुत सारे बॉडीज़ देखने को मिलेंगी। जो प्राइम मिनिस्टर हैं वो अपना डिस्कशन करते हैं, प्राइम मिनिस्टर को जो एडवाइस करती है बॉडी वो यहाँ पर ये कैबिनेट मिनिस्टर करते हैं। तो आपको ध्यान रखना है कैबिनेट के अंदर एक टॉप लेवल के मिनिस्टर्स होते हैं, बहुत कम से मिनिस्टर्स आपको ये देखने को मिलेंगे जो कि हमारे प्राइम मिनिस्टर को एडवाइस करते हुए नजर आते हैं, ठीक है। तो इसके बारे में आपको ध्यान रखना है। और जो भी मीटिंग होती है प्राइम मिनिस्टर की, आप कह सकते हो जो मिनिस्टर्स के साथ, वो कैबिनेट मिनिस्टर के साथ मीटिंग ज़्यादातर देखने को मिलती है। काउंसिल ऑफ मिनिस्टर की जो मीटिंग वगैरह है वो कम होती है। तो ये छोटी छोटी इन्फॉर्मेशन है जो कि आप लोग ध्यान रख सकते हो। ये तो डिफरेंस हो गया। तो कैबिनेट मिनिस्टर के अंदर देख पाओगे आप काफ़ी बड़ा बदलाव है और बहुत सारे लोगों को एक तरीके से चेंज किया गया। यहाँ पर आप देख पाओगे बहुत सारी मिनिस्ट्रीज़ हैं जो कि आपस में क्लब मतलब साथ में मिल भी चुकी हैं। जैसे कि आप कह सकते हो ओडिशा के जो एमपी हैं और फॉर्मर ब्यूरोक्रेट हैं अश्वनी वैष्णव, ये जो है रेलवे मिनिस्टर बनेंगे और रेलवे मिनिस्टर के साथ यहाँ पर ये इंफॉर्मेशन और टेक्नोलॉजी का मामला भी संभालने वाले हैं। उसी के साथ जो धर्मेंद्र प्रधान हैं ये हैंडल करने वाले हैं एजुकेशन और स्किल डेवलपमेंट को। अभी के लिए एजुकेशन कौन संभालता है वो रमेश पोखरियाल साहब है, लेकिन इन्होंने भी रिज़ाइन कर दिया है, ठीक है। तो आप देख पाओगे नए नए मिनिस्टर्स आ रहे हैं तो उसके बारे में ध्यान रखना है। उसी के साथ जो अमित शाह हैं, अमित शाह होम मिनिस्टर को भी संभालेंगे। उसी के साथ जो एक नई मिनिस्ट्री आई है मिनिस्ट्री ऑफ कोऑपरेशन, उसको भी यहाँ पर अमित शाह संभालते हुए नजर आएंगे। उस ये चीज़ें देखने को मिलेंगी। अब मैं आपको बता दूं कौन कौन से लोग हैं जिन्होंने ड्रॉप डाउन किया है, रिज़ाइन किया है। तो आप देख पाओगे जो रविशंकर प्रसाद हैं, ठीक है, लॉ मिनिस्टर, उन्होंने रिज़ाइन कर दिया। डॉक्टर हर्षवर्धन साहब आपको देखने को मिलेंगे, उन्होंने यहाँ पर एक तरीके से रिज़ाइन कर दिया। एनवायरनमेंट मिनिस्टर प्रकाश जावड़ेकर साहब, इन्होंने रिज़ाइन कर दिया। लेबर मिनिस्टर संतोष गंगवार रिज़ाइन कर दिया। Education minister Ramesh Pokhriyal drop down ये भी हो गए। जो मिनिस्टर ऑफ स्टेट हैं और भी बहुत सारे लोग हैं जो जिन्होंने रिज़ाइन किया है, अब उनकी जगह पर सब नए नए मिनिस्टर्स आ रहे हैं, तो ये आपको ध्यान देना है। ओके, बहुत सारे यहाँ पर मिनिस्टर्स हैं जो कि काफ़ी अनहैप्पी भी हैं, मतलब कि वो काफ़ी नाखुश हैं क्योंकि सरकार ने कोविड को सही से हैंडल नहीं किया है, उस चीज़ से नाखुश हैं, ऐसा यहाँ पे बहुत सारे लोगों का स्टेटमेंट भी है, ठीक है। अब हम लोग बात करते हैं जो नए नए मिनिस्टर्स आए हैं उनके बारे में। तो यहाँ पर आप लोग एक पिक्चर देख पा रहे होंगे, छः तो ये अलग हैं।
छः सात लोग ये हैं। उसके बाद यहाँ पे बाकी सारे लोगों का नाम लिखा हुआ है, कौन कौन सी मिनिस्ट्रीज़ को हैंडल करेंगे वो भी यहाँ पर नाम लिखा हुआ है। तो जैसे कि यहाँ पे हम लोग डिस्कस करते हैं, मैं आपको यहाँ पे समझाता हूँ। तो एक तरीके से जो ये हैं ज्योतिरादित्य सिंधिया, इनको सिविल एविएशन मिलने वाला है। उसी के साथ यहाँ पर जो फॉर्मर पेट्रोलियम मिनिस्टर धर्मेंद्र प्रधान हुआ करते थे, उनको यहाँ पे एजुकेशन मिनिस्ट्री मिलेगी। उसी के साथ यहाँ पर और भी बहुत सारे नाम आपको देखने को मिलेंगे, जैसे कि यहाँ पर आप कह सकते हो ये जो नारायण तातू हैं, इनको एमएसएमई का सेक्टर देखने को मिलेगा। उसके साथ यहाँ पर जो सर्बानंद सोनोवाल हैं, ये मिनिस्ट्री ऑफ पोर्ट्स और शिपिंग वाटरवेज को देखेंगे और आयुष को देखने वाले हैं। उसी के साथ जो वीरेंद्र कुमार है, ये ministry of social justice and empowerment को देखने वाले हैं। और ज्योति जो ज्योतिरादित्य सिंधिया के बारे में अभी हम लोगों ने देखा ही है। उसी के साथ जो ये अश्विनी वैष्णव हैं, ये मिनिस्ट्री ऑफ रेलवेज कम्युनिकेशन और जो है टेलीकम्युनिके इलेक्ट्रॉनिक्स और IT को संभालने वाले हैं। और जो मनसुख मांडविया हैं, ये मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ और फैमिली वेलफेयर को संभालेंगे, साथ ही साथ केमिकल और फर्टिलाइज़र को भी संभालेंगे। उसी तरीके से जो पशुपति कुमार पारस हैं, ये ministry of food processing industries को संभालेंगे। पुरुषोत्तम रूपाल ये ministry of fisheries animal husbandries को संभालेंगे। तो मतलब ये मतलब बदलाव है, अगर मैं बोलता रहूँगा तो आप कह सकते हो 43 मिनिस्ट्रीज़ हैं यहाँ पर, अलग अलग यहाँ पर 43 अलग अलग जगह पर ये संभालते हुए नजर आएंगे। तो हम लोग यहाँ, मैं अगर बोलता रहूँगा तो कोई फ़ायदा नहीं है, इस समय याद भी नहीं होगा, डेफिनेटली ऐसा ही होना है। तो यहाँ पर क्या करना है आपको, ये पिक्चर स्टोर करके रखना है अपने पास, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अब जो है यहाँ से लगातार इन आर्टिकल्स को न्यूज़ में कवर किया जाने वाला है। अभी जैसे कि मैंने अभी आपको बताया, ये सारे मिनिस्टर्स नए नए आ चुके हैं, ठीक है, कौन कौन आ चुका है ये हम लोगों ने अभी देखा है। अब इसके अंदर जो गवर्नमेंट है, गवर्नमेंट ने लगभग रिकॉर्ड करे हैं बारह मिनिस्टर्स को जो कि शेड्यूल कास्ट से बिलोंग करते हैं। यानी कि देखो जो आप कह सकते हो कि लोअर कास्ट है, वहाँ से भी बहुत सारे लोगों को इसके अंदर इंक्लूड किया गया है। देखोगे यहाँ पर ये जो कंपोजिशन है इसका, तो इसके अंदर बारह तो हैं शेड्यूल कास्ट के मिनिस्टर्स, आठ आपको शेड्यूल ट्राइब मिनिस्टर्स देखने को मिल पाएंगे, सत्ताईस ओबीसी मिनिस्टर हैं, ग्यारह इसमें वुमेन मिनिस्टर्स हैं, चार फॉर्मर सीएम्स भी हैं, यानी पहले के जो चीफ मिनिस्टर रह चुके हैं कहीं कहीं के। उसी के साथ पच्चीस जो है मिनिस्टर्स हैं फ्रॉम ट्वेंटी फाइव स्टेट्स और यूनियन टेरिटरीज से यहाँ पर लिए गए हैं। तो आप देख सकते हो ये पूरा मिलाकर एक तरीके से ये पूरा का पूरा कैबिनेट बना पड़ा है। और जो है यहाँ पर नए नए लोग आ चुके हैं, वो कौन कौन है वो सब आप लोग को यहाँ पर देख लेना एक बार, ठीक है। I hope आपको ये क्लियर हो गया होगा अच्छे से। काफ़ी इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, मैं बार बार बोल रहा हूँ, बहुत इंपॉर्टेंट ये होने वाला है, तो इसके बारे में आपको ध्यान रखना है। हाँ, एक चीज़ मैं और बता दूँ यहाँ पर, फर्स्ट यहाँ पे कैबिनेट मिनिस्टर अरुणाचल प्रदेश से आ रहे हैं, तो ये ध्यान रखना है आपको। पहले कैबिनेट मिनिस्टर अरुणाचल प्रदेश से आ रहे हैं, जिनका नाम है किरेन रिजिजू, यह हैंडल करेंगे लॉ और जस्टिस को, ठीक है। तो इसके बारे में आपको ध्यान रखना है, जो कि रविशंकर प्रसाद संभालते थे, लेकिन अब यहाँ पर उन्होंने रेजिग्नेशन दिया है, तो फिर अब ये संभालेंगे। उसी के साथ यहाँ पे जो जनता दल आरसीपी सिंह है, ये नए स्टील मिनिस्टर बनेंगे। और बाकी सारे मैंने आपको बता ही दिए हैं, जो भी हैं इंपॉर्टेंट वो आपको ये छः सात देखने को मिल पाएंगे, और बाकी सारी आपको ये सारे लोग देखने को मिल पाएंगे। ओके, चलो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ।
पहला आर्टिकल ही काफ़ी धमाकेदार था। <laughs> अब नेक्स्ट आर्टिकल में बात करी गई है जो पेट्रोल के प्राइसेस हैं वो आपको देख पाओगे हंड्रेड रुपीज़ पर लीटर से भी ज़्यादा देखने को मिल पाए, देखने को मिलेंगे बहुत सारे स्टेट्स के अंदर, बहुत सारे यूनियन टेरिटरीज़ के अंदर आपको देखने को मिल पाएंगे कि बहुत ज़्यादा पेट्रोल महंगा हो चुका है। अच्छा, यहाँ पे पेट्रोल महंगा हो चुका है, उसके पीछे के कारण आपको बहुत सारे देखने को मिल पाएंगे। कारण क्या क्या है, एक तो इंटरनेशनल लेवल पर जो प्राइसेस हैं वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ते हुए नजर आएंगे। सेकंड, यहाँ पे एक कारण ये भी है जो हमारे यहाँ टैक्स लग रहा है, चाहे वो स्टेट लेवल पर हो सेंट्रल लेवल पर हो, वो भी काफ़ी ज़्यादा लग रहा है। ज़्यादा मात्रा में सरकार पैसा कमा रही है हमारे पेट्रोल से, उसकी वजह से भी आपको पेट्रोल के प्राइसेस बढ़ते हुए नजर आएंगे। और इन फ्यूचर यानी कि भविष्य में भी पेट्रोल के प्राइसेस अभी और ज़्यादा बढ़ेंगे। और इसके ऊपर ये आज का जो Daily Current Affairs का वीडियो था उसमें मैंने आप लोगों को समझाया है, तो ये वीडियो आप लोग जाकर ज़रूर देखना। देखो बहुत इंपॉर्टेंट हो ये हो जाता है वीडियो, तो डेली बेसिस पर अगर आप लोग ये दो वीडियो देख लेते हो, Daily Current Affairs वाला और द हिंदू का, तो आप लोगों के सारे Current Affairs क्लियर हो जाएंगे, ठीक है, कवर भी हो जाएंगे सारे के सारे। तो यहाँ पे जैसे 8 जुलाई का आज है तो मैंने काफ़ी अच्छे से कवर किया है ये पूरा का पूरा पेट्रोल को लेकर, क्यों बढ़ेंगे प्राइसेस आने वाले टाइम पर, और ये बहुत सारी कॉन्सेप्ट्स यहाँ पे क्लियर करें, तो उसको भी जाकर ज़रूर देखना। ओके, तो आगे बढ़ते हैं। एक आर्टिकल आपको ये देखने को मिलेगा कल से ही, ये भी काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में आपको मालूम होगा दिलीप कुमार जी के बारे में, एक एक्टर, लेजेंडरी एक्टर हैं, तो इनकी डेथ हो गई है मुंबई हॉस्पिटल में, और ये कल ही ये सब कुछ देखने को मिला है। उसी की वजह से यहाँ पर ये आर्टिकल न्यूज़ में आपको देखने को मिलेगा। अ, इनकी जो एज थी वो 98 के आसपास हो गई थी, ठीक है। और कुछ यहाँ पे डिजीज़ बीमारियाँ वगैरह थी, कोई लंबे समय से कोई बीमारी चल रही थी, उसकी वजह से यहाँ पर इनकी डेथ हुई है, ऐसा यहाँ पर द हिंदू बताता है। उसी के साथ इनकी बहुत सारी मूवीज़ हैं, जैसे कि मुगले आज़म, देवदास, आप लोगों ने सुना भी होगा, बहुत से उन्होंने देखा भी होगा। तो यहाँ पर आपको बहुत सारी मूवीज़ देखने को मिलेंगी जहाँ पर उन्होंने वर्क किया है और काफ़ी इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी हो जाते हैं, खासकर अगर हम लोग बात करें हमारे सिनेमा सेक्टर के अंदर तो, और उसी वजह से इनको काफ़ी ज़्यादा कवरेज भी मिला है। थेस्पियन दिलीप कुमार, तो इन्हीं को लेकर यह चर्चा है, तो आपसे वन डे एग्जाम्स में पूछा जा सकता है, तो इसके बारे में आपको ध्यान रखना है, ठीक है। बहुत सारे एक्टर्स ने यहाँ पे श्रद्धांजलि दी है, बहुत सारे एक्टर्स ने रिस्पेक्ट पे करी है, और उसी के बारे में आर्टिकल दिया हुआ है कि बहुत सारे एक्टर्स ने किन किन ने श्रद्धांजलि दी, किन्होंने यहाँ पर अपनी रिस्पेक्ट दी है। ओके, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट आर्टिकल ये देखने को मिलेगा। देखो जो आर्टिकल हमने अभी पेज नंबर वन पे कवर किया है ना, उसी के बारे में बहुत ज़्यादा कवरेज आपको देखने को मिलेगा पूरे न्यूज़पेपर में। जैसे कि ये आर्टिकल आप लोग देख पा रहे होंगे, यहाँ पर उन मिनिस्टर्स के बारे में बताया गया है जिन मिनिस्टर्स ने रिज़ाइन किया है। देखो यहाँ पे क्लियरली डिफाइन है, तो इस पिक्चर को भी स्टोर करके रखना, ये दो पिक्चर आपको स्टोर करके रखनी है, जो कि मैंने अभी आपको पेज नंबर वन पर दिखाई थी और दूसरी पिक्चर ये है, ठीक है। अब मैं आपको थोड़ा सा ओवरव्यू दे देता हूँ किन किन्होंने कौन कौन सी जो मिनिस्ट्रीज़ हैं उन्होंने रिज़ाइन किया है। तो जो ministry of health and family welfare हैं डॉक्टर हर्षवर्धन साहब, इन्होंने रिज़ाइन किया। उसी के साथ जो लॉ मिनिस्टर हैं, IT minister हैं रविशंकर प्रसाद साहब, इन्होंने रिज़ाइन किया। जो ministry of environment forest and climate change प्रकाश जावड़ेकर साहब, इन्होंने रिज़ाइन किया। उसके बाद जो minister of chemical and fertiliser हैं डीवी सदानंदा गौड़ा, इन्होंने रिज़ाइन किया। उसके साथ जो minister of social justice and empowerment हैं थेवरचंद गहलोत, इन्होंने जो है इसको रिज़ाइन किया। उसी के साथ यहाँ पर एजुकेशन मिनिस्टर रमेश पोखरियाल साहब, इन्होंने रिज़ाइन किया। और यहाँ पर आपको कुछ और देखने को मिल पाएंगे, ठीक है, तो उन्होंने उन लोगों ने भी रिज़ाइन किया है। अब मैं यहाँ पर इसी आर्टिकल के रिगार्डिंग कुछ और इंपॉर्टेंट चीज़ आपको मैं बताना चाहता हूँ, वो यह है, आज के टाइम पर आप लोग देख पाओगे 21 कैबिनेट मिनिस्टर हैं, 29 मिनिस्टर्स ऑफ स्टेट हैं और 9 minister of state independent charge वाले भी देखने को मिल जाते हैं। तो इसके बारे में आपको ध्यान रखना है, ये छोटी सी इन्फॉर्मेशन है, इंपॉर्टेंट है। चलो फिर आगे बढ़ें। नेक्स्ट आर्टिकल आपको यहाँ पर देखने को मिल पाएगा। बहुत सारे लोगों को आज के टाइम पर यूपी से भी लिया गया है। इनके अंदर देखो 7 लीडर्स जो हैं उत्तर प्रदेश के भी इस यूनियन मिनिस्ट्री के अंदर लाए गए हैं। और यहाँ पर एक तरीके से जब उत्तर प्रदेश के लाए गए हैं मिनिस्टर्स, तो इससे क्या प्रतीत होता है? इससे प्रतीत होता है कि अभी देखो उत्तर प्रदेश के अंदर आपको इलेक्शंस वगैरह भी देखने को मिलेंगे, तो उसको भी कहीं ना कहीं आप कह सकते हो कि जीतने के लिए या फिर वहाँ पर भी एक तरीके से अपनी पकड़ बनाने के लिए काम करते हुए नजर आएंगे। ठीक है, बहुत सारे स्टेप्स हम लोग आगे देख सकते हैं। अब इसी टॉपिक के ऊपर बहुत सारे आर्टिकल हम लोग लगातार देख पाएंगे क्या क्या हुआ है, तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। ओके, नाउ उसके बाद यहाँ पे क्या है, पेज नंबर 11 और 12 हैं, ये बिल्कुल एडवर्टीजमेंट्स भरे हुए पेज हैं, इनको आप लोग पूरी तरह से स्किप कर सकते हो, don't worry. Page number 13 के ऊपर आते हैं, दैट इज वर्ल्ड सेक्शन. देखेंगे दुनियादारी में क्या चल रहा है। तो सबसे पहला आर्टिकल आप लोग यहाँ पर देख पा रहे होंगे, तालिबान और अफगानिस्तान और साथ ही साथ यूएस, ये तीनों ही काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में आप लोगों को देखने को मिल पाएंगे। बहुत ज़्यादा न्यूज़ में इनको कवरेज मिल रहा है। तो तालिबान ने फ़िलहाल अटैक कर दिया है अफगान के ऊपर, अफगान की जो प्रोविंशियल कैपिटल है वहाँ पर अटैक कर दिया है। जैसा कि मैं आप लोगों से पहले ही कह रहा था कि ये जो है अभी आने वाले टाइम पे आर्टिकल लगातार न्यूज़ में देखने को मिल पाएगा, क्योंकि तालिबान जो है पूरी तरह से अपना पैर पसार रहा है अफगानिस्तान के अंदर और वहाँ पर पूरी तरह से कवरेज पकड़ रहा है। एक तरीके से हम लोग बात करें तो पूरी तरह से कब्-, कब्ज़े में करने की कोशिश कर रहा है तालिबान और काफ़ी हद तक कब्ज़े में उसने कर भी ली हैं चीज़ों को। अब यहाँ पर क्या है कि अभी और भी जगह पर और ख़ासकर आने वाले टाइम पे हम देख सकते हैं काबुल के अंदर भी पूरी तरह से कब्जा करने की कोशिश करेगा तालिबान, तो वहाँ पे भी ये पूरा का पूरा सिनेरियो देखने को मिल पाएगा। तो अभी फ़िलहाल आर्टिकल इतना ही बोलता है कि तालिबान का जो है अटैक है वो बढ़ता जा रहा है, बहुत सारी जगह पर कब्जा कर चुका है, बहुत सारी जगह पर कब्जा करने वाला है। और ये सब क्यों हो रहा है? क्योंकि जो यूएस की आर्मी है वो यहाँ से विड्रॉ कर चुकी है, क्योंकि यूएस की आर्मी 2001 में आई थी, आपको मालूम होगा, क्योंकि एक अटैक हुआ था यूएस के अंदर जिसको 9/11 अटैक बोलते हैं। ये पूरी हिस्ट्री मैंने काफ़ी और बता रखी है, 9/11 अटैक बोलते हैं। उसके बाद जो है यूएस के जो ट्रूप्स हैं वो अफगानिस्तान के अंदर एंटर करे, अफगानिस्तान के अंदर एंटर करने के बाद अलकायदा को ख़त्म करा, ओसामा बिन लादेन को मारा। तब से वहाँ पर आप देख पाओगे कि लगातार यूएस की आर्मी वहाँ पर आपको देखने को मिलेगी, वहाँ पर सेटलमेंट करती हुई रह गई। नाउ अब क्या है, वहाँ से विड्रॉ करने का टाइम आ चुका है। 11 सितंबर जो है 2021 की एक डेडलाइन है। 11 सितंबर तक जो यूएस की आर्मी है वो यहाँ से विड्रॉ कर जाएगी।
ठीक है, पूरी तरह से विड्रॉ कर जाएगी। अभी 90 परसेंट तक यह विड्रॉ का पूरा प्रोसीजर ये है, ये कंप्लीट हो चुका है। तो अब यहाँ पर उसी की वजह से चीज़ें बिगड़ती हुई नज़र आ रही है, क्योंकि तालिबान अभी तक कंट्रोल में था, क्योंकि वहाँ पर आपको यूएस की आर्मी देखने को मिल पाएगी। लेकिन अब क्या है, यूएस की आर्मी विड्रॉ कर रही है तो तालिबान जो है वापस अटैक करना चालू कर रहा है। अब अटैक हो रहा है, बहुत सारी जगह पर कब्जा हो रहा है और बहुत सारे लोगों ने क्या किया है, बहुत सारे लोग यहाँ से भाग रहे हैं, ताजिकिस्तान पहुँच रहे हैं। तो ऐसा सिनेरियो यहाँ पर अफगानिस्तान के अंदर देखने को मिल रहा है। ओके, then उसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल आप लोग देख पाओगे, ऊपर के बारे में बात हो रही है, जो हेती है, हेती के प्रेसिडेंट है, मैप में जाकर देखना हेती कहाँ पर है। हेती के जो प्रेसिडेंट हैं जोवेनल मोइस, तो इनका असैसिनेशन हुआ है, एक तरीके से इनको मार दिया गया है, तो ऐसा यहाँ पर बोला गया। और एक तरीके से यहाँ पर आप देख पाओगे जो ये गनमैन है, गनमैन ने असैसिनेट किया है हेतियन प्रेसिडेंट को, जिनका नाम है जोवेनल मोइस, जो जिनका पिक्चर आप लोग यहाँ पर देख पा रहे होंगे। और इनकी वाइफ पर भी काफ़ी ज़्यादा इंजरी वगैरह आई है, ऐसा यहाँ पर बोला गया, ठीक है। तो इसके बारे में छोटी सी इन्फॉर्मेशन है, मतलब फ़िलहाल कुछ इतना इंपॉर्टेंट नहीं है जो याद रखने लायक हो। तो यहाँ पर आप लोग एक वनडे एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है, वनडे एग्जाम में भी ये पूछा जा सकता है। देखो बहुत सारे लोग ना वनडे एग्जाम के लिए भी देखते हैं, हालांकि मैं UPSC को भी टारगेट पूरी तरह से करता हूँ, UPSC के लिए कोई आर्टिकल नहीं छोड़ता हूँ बाकी, लेकिन द हिंदू न्यूज़पेपर है, सारे करंट अफेयर कवर करता है, तो ये बाकी सारे एग्जाम्स के लिए भी इंपॉर्टेंट हो जाता है। ओके, क्योंकि करंट अफेयर ऑब्वियस सी बात है, जो न्यूज़ है, जो करंट इश्यूज़ चल रहे हैं उसी से बनना है, और करंट इश्यूज़ सारे के सारे एक ऑथेंटिक न्यूज़पेपर माना जाता है द हिंदू न्यूज़पेपर। तो यहाँ पर सारे इश्यूज़ कवर किए जाते हैं, जो भी आपके करंट अफेयर बनते हैं, जो भी मैगजीन्स वगैरह भी आती हैं वो ज़्यादातर द हिंदू पर ही फोकस्ड होती हैं, द हिंदू से ही आर्टिकल्स लिए हुए होते हैं। ओके, नाउ अब नेक्स्ट आर्टिकल में डिस्कशन किया गया है मेगा शिप ने, यहाँ पे जो मेगा शिप है वो वापस से चलता हुआ नज़र आया। मेगा शिप के बारे में अगर हम बात करें तो पिछले एक दो महीने पहले काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में था, आपको मालूम होगा इजिप्ट का जो स्वेज़ कैनाल था, ठीक है, जो स्वेज़ कैनाल था वहाँ पर ये शिप अटक गया था जिसका नाम था एवर गिवन, ठीक है। अब यहाँ पर फ़िलहाल कुछ यहाँ पे बातचीत होने के बाद तब से ये चला नहीं था शिप, अब यहाँ पे सेटलमेंट डील वगैरह होने के बाद वेडनेसडे में ये वापस से आप कह सकते हो कि नज़र आया है ये वेसल सेल करता हुआ। तो उसके बारे में यहाँ पे आर्टिकल दिया गया कि मेडिटेरेनियन सी के अंदर ये वापस से चलता हुआ ये वेसल नज़र आया। तो अब इस आर्टिकल में क्या इंपॉर्टेंट हो सकता है, तो एग्जाम के लिए जो हमारे लिए इंपॉर्टेंट है वो है स्वेज़ कैनाल। और स्वेज़ कैनाल के बारे में मैं पहले भी आप लोगों को काफ़ी और बता चुका हूँ, चलो मैं बता देता हूँ, पहले मैं अभी आपको मैप में दिखाता हूँ। ये वाला मैप देखो, देखो यह वाला मैप में ये वर्ल्ड मैप थोड़ा सा नजर आएगा आपको, ये इंडिया का मैप देखने को मिलेगा। इंडिया से थोड़ा सा आप इधर जाओगे ये अफ्रीकन नेशंस देखने को मिल पाएंगे ये, ठीक है। अब यहाँ पे जब अफ्रीका पहुँचना है तो यहाँ पर आपको ये ऊपर की साइड जो स्वेज़ कैनाल लिखा हुआ है इसके इधर जहाँ मैं डॉट डॉट लगा रहा हूँ यहाँ पर इजिप्ट आपको देखने को मिलेगा। तो इजिप्ट वाला रीजन ये है, इजिप्ट, और इधर हो गया यहाँ पे इसराइल सीरिया आपको देखने को मिलेगा। इसके बीच में ये वाला जो है ये स्वेज़ कैनाल आपको देखने को मिलेगा।
यहाँ पर ये शिप अटक चुका था, जिसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा नुकसान भी नज़र आया था। शिप ये एवर गिवन कुछ इस तरीके से फंस चुका था इस कैनाल के अंदर और इसी वजह से इसको न्यूज़ में कवर किया जा रहा था। तो यहाँ पर सुएज कैनाल का मैप एक और आप अच्छे से देख सकते हो। ये हो गया वर्ल्ड मैप, नीचे आपको वर्ल्ड मैप दिख रहा होगा। ये इंडिया का मैप हो गया और इंडिया से थोड़ा सा आप लोग जो है इधर की साइड चलोगे तो यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिलेगा ये वाला रीजन इजिप्ट हो गया और इजिप्ट के इधर आपको सुएज कैनाल देखने को मिल गया, इधर रेड सी हो गया, ऊपर मेडिटेरेनियन सी आपको देखने को मिल जाएगा, ठीक है। और जो मेडिटेरेनियन सी है वहाँ पर आज के टाइम पर सुएज कनाल वापस से सेल होता हुआ यानी चलता हुआ नज़र आ रहा है, तो उसी के बारे में आर्टिकल आपको देखने को मिलेगा। नाउ सुएज कनाल के बारे में कुछ और कॉन्सेप्ट्स पढ़ लेते हैं। देखो ये जो कैनाल होता है ये क्या होता है, ये आर्टिकल आपका जीएस पेपर वन के पॉइंट ऑफ व्यू से भी इंपॉर्टेंट हो सकता है, जीएस पेपर थ्री के पॉइंट ऑफ व्यू से भी इंपॉर्टेंट हो सकता है, क्योंकि इकॉनमी वगैरह को भी काफ़ी ज़्यादा नुकसान हुआ था जब ये कैनाल के अंदर ये शिप अटका था। तो तो देखो एक ह्यूमन मेड वाटरवे है। होता क्या है कि यहाँ पर ये पूरी तरह से सतह मिली हुई होती है। अब इंसान जो है रास्ता बनाता है, शॉर्टकट रास्ता बनाता है यहाँ पर जाने के लिए, तो ये खुदाई कर करके कर करके एक रास्ता बना दिया गया है, कैनाल बना दिया गया है और उस कैनाल का ही इस्तेमाल किया जाता था और उसको नाम दिया गया है सुएज कैनाल। तो आपको ध्यान रखना है, इसको बनाया गया था 1869 में और एक तरीके से ये शॉर्टकट प्रोवाइड करवाता है सभी कंट्रीज़ को। ये शिप का एक शॉर्टकट है, क्योंकि अभी हम लोग क्या करते हैं, बहुत दूर से घूम के जाना पड़ता है अगर यहाँ पर ये शॉर्टकट नहीं होता तो, ठीक है। तो एक शॉर्टकट प्रोवाइड करवाता है। काफ़ी पुराना ये कैनाल देखने को मिल पाएगा। 2015 में इजिप्ट ने ये भी अनाउंस किया था कि इस कैनाल की जो विड्थ है ये थोड़ी सी बढ़ाएंगे, इस कैनाल को थोड़ा सा और चौड़ा करेंगे। तो अभी ये जब ये शिप अटका है इसके अंदर तो उसके बाद से ये और ज़्यादा न्यूज़ में है। अब यहाँ पे इसके ऊपर और फोकस दिया जा रहा है कि जल्द से जल्द जो ये सुएज कैनाल है इसको थोड़ा सा बढ़ा दिया जाए तो वो ज़्यादा बेटर होने वाला है, ठीक है। चलो फिर आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। तो यहाँ पे आ जाता है पेज नंबर 14 के ऊपर, that is business section, economy से रिलेटेड आर्टिकल आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। ये आर्टिकल बेसिकली बात करता है कि जो जीडीपी ग्रोथ का एस्टिमेट है वो कम होता हुआ नजर आएगा। मतलब कि क्या है, देखो बहुत सारी रिपोर्ट्स आती हैं, बहुत सारी रिपोर्ट्स पब्लिश होती हैं और बहुत सारी बॉडीज़ है जो कि हर बार यहाँ पर एस्टिमेशन लगाती हैं, अंदाज़ा लगाती हैं कि इंडिया की जो जीडीपी है, जो उसकी ग्रोथ है, ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट है, ये थोड़ा सा ग्रो होगा आने वाले टाइम पे। अगर ग्रो नहीं होगा तो ये कितना आप कह सकते हो निगेटिव में जाएगा। तो इसके बारे में यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें डालते रहते हैं। तो उसी तरीके से एक फिच आपको देखने को मिलेगा और फिच ने भी क्या करा है, जीडीपी ग्रोथ को कट डाउन किया इन्होंने। यहाँ पर एक तरीके से पहले अपना जो अंदाज़ा लगा रखा था वो ट्वेल्व पॉइंट समथिंग परसेंट के आसपास बोला था कि इंडिया की जीडीपी इतने परसेंट से ग्रो होगी, लेकिन इस सिनेरियो को देखते हुए जैसे यहाँ पे कोई रिकवरी अच्छी देखने को नहीं मिलेगी तो उन चीज़ों के बेसिस पर अब इस एस्टिमेशन को कर दिया गया है कट डाउन और एस्टिमेशन को कट डाउन करके कर दिया गया है टेन परसेंट। तो अब यहाँ पर फिच ने ये बोला है कि जो इंडिया की रिकवरी आने वाले टाइम पे साल 2021-22 के अंदर वो 10 परसेंट देखने को मिलेगी। पहले ये 12 परसेंट बता रहे थे, लेकिन अब 10 परसेंट बता रहे हैं। क्यों? क्योंकि सिचुएशन थोड़ी सी बिगड़ती हुई नज़र आ रही है, सिचुएशन वापस से रिकवर नहीं हो रही है, क्योंकि आज के टाइम पर आप देख पाओगे ऑलरेडी सभी कुछ ठप है लॉकडाउन की वजह से, कोविड की वजह से, तो प्रॉब्लम्स क्रिएट होती हुई नजर आएंगी। ओके, नाउ चलो चलते हैं आप यहाँ पर अपने एडिटोरियल सेक्शन की तरफ, देखेंगे आज के मोस्ट इंपॉर्टेंट एडिटोरियल्स को। लेकिन उससे पहले एक आर्टिकल शायद स्किप हो गया था, तो यहाँ पे मैं आपको बता देता हूँ। जो हमारे एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर हैं एस जयशंकर साहब, इन्होंने यहाँ पर ईरानियन प्रेसिडेंट से ये बातचीत करी है, ठीक है। ये तेहरान की विज़िट पर भी गए थे। अब यहाँ पे क्या है, बातचीत करने के बाद क्या होगा, जो बायलैटरल रिलेशंस हैं, कोऑपरेशन है दोनों की कंट्रीज़ के, उनको उनको डिस्कस किया गया है, ठीक है, उनको और इम्प्रूव करने की बातचीत करी गई है। उसी के साथ जयशंकर साहब ने ट्वीट भी किया था अपनी मीटिंग के बाद, जब ये रईसी से मीटिंग करके आए, जो आज के टाइम पर ईरान के नए प्रेसिडेंट देखने को मिल पाएंगे इब्राहिम रईसी, जब इनके साथ मीटिंग हुई तो उसके बाद आकर इन्होंने ट्वीट वगैरह भी करा था और यहाँ पर उन्होंने बोला भी है जो ये विज़िट है, ये जो जो कि एस जयशंकर साहब गए थे ईरान के अंदर, जो ये विज़िट है ये काफ़ी बेनिफिट पहुंचाने वाली है दोनों ही कंट्रीज़ को, जो दोनों के रिलेशंस है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छे होने वाले हैं, उसको लेकर बातचीत है। अब ये वाला आर्टिकल आप लोग देख पाओगे, ये वाला आर्टिकल बात करता है एक न्यू प्लेटफॉर्म मैप पेगासस के बारे में। देखो बोला यह जा रहा है जो भीमा कोरेगांव केस हुआ था, भीमा कोरेगांव केस क्या था ये अभी हम एडिटोरियल पर भी देखेंगे। तो ये जो कल भी मैंने डिस्कस किया था, जो ये भीमा कोरेगांव केस हुआ था, इसके अंदर जो भी एक्टिविस्ट थे उनके ऊपर ये स्पाईवेयर का इस्तेमाल किया गया है, मतलब एक जासूसी का इस्तेमाल किया गया है, उनकी जो फ़ोन डिटेल्स हैं वो लेने की कोशिश करी गई है। और वो स्पाईवेयर क्या है, स्पाईवेयर का इस्तेमाल किया गया है, नाम है उसका पेगासस, ठीक है। ये पेगासस स्पाईवेयर है जिसका इस्तेमाल करके मोबाइल डेटाज वगैरह को फैच किया जा सकता है, फ़ोन कॉल्स की जो पर्सन की फ़ोन है और ठीक है उसकी कॉल डिटेल्स वगैरह को लिया जा सकता है। तो यहाँ पे बोला ये जा रहा है कि इसका इस्तेमाल किया गया था। फिलहाल यहाँ पे इतना कुछ इंपॉर्टेंट नहीं है। भीमा कोरेगांव केस क्या है एग्जैक्टली वो हम एडिटोरियल पर देखेंगे। चलो चलते हैं अपने एडिटोरियल सेक्शन पर। नाउ आते हैं page number six, that is editorial. तो सबसे पहला आर्टिकल बात करता है, अभी आपको मालूम होगा सीबीएसई ने अपना नया प्लान दिया है क्लास टेंथ और क्लास ट्वेल्थ के बोर्ड एग्जाम्स को लेकर। इन्होंने बोला है जो साल 2021-22 है इसमें हम लोग कोविड को ध्यान में रखते हुए एग्जाम का पैटर्न चेंज कर रहे हैं। अब ये पैटर्न कैसे होने वाला है, तो देखो पहले आर्टिकल में बोला ये गया है, ये जो क्लास टेंथ और ट्वेल्थ के बोर्ड एग्जाम्स होंगे ये हो सकते हैं दो पार्ट्स में हो, लगभग एक बार टर्म वन होगा और एक बार होगा टर्म टू। एक बार टर्म वन आपको कब से कब तक देखने को मिलेगा, ये आपको नवंबर दिसंबर के आसपास देखने को मिलेगा, और जो टर्म टू है ये आपको अप्रैल के आसपास देखने को मिलेगा। टर्म वन जो है इसके अंदर आपका एमसीक्यू बेस्ड पेपर होने वाला है, नब्बे मिनट का पेपर होगा। और ध्यान ये रखना है पचास परसेंट सिलेबस आपका टर्म वन के अंदर आएगा, पचास परसेंट सिलेबस आपका टर्म टू के अंदर आएगा। और ये तो दूसरा पेपर होने वाला है, ये तो एमसीक्यू बेस्ड होने वाला है जिसमें आपको एक ओएमआर शीट मिलेगी और आपको ये भरना होगा। दूसरा जो यहाँ पे टर्म होने वाला है, सॉरी यहाँ पे हाँ इसके अंदर जो है आप कह सकते हो सब्जेक्टिव पेपर होगा, जो भी आपके long answer very short answer जो भी पूछे जाते हैं वो सब यहाँ पर आने वाले हैं।
उसी के साथ कोविड को भी ध्यान में रखा है इन्होंने। ये बोला है कि अगर कोरोना की सिचुएशन बिगड़ती है तो टर्म वन जो है ये घर से कंडक्ट करवाया जाएगा, मतलब घर पे बैठकर ऑनलाइन ऑफलाइन मोड में ये एग्जाम्स हो जाएंगे। और उसी तरीके से यहाँ पर टर्म टू के अंदर भी बोला ये गया है कि अगर सिचुएशन कोरोना की और ज़्यादा बेकार हो जाती है, अगर टर्म वन टर्म टू दोनों ही नहीं होते हैं तो एग्जाम किस बेसिस पर, सॉरी मार्क्स किस बेसिस पर मिलेंगे, तो मार्क्स मिलेंगे इंटरनल असेसमेंट के बेसिस पर, जो आपके प्रैक्टिकल्स होंगे, प्रोजेक्ट्स होंगे, उनके बेसिस पर ये मार्क्स मिलेंगे। तो इसके बारे में ध्यान रखना है। तो हो ये पूरा का पूरा सिनेरियो रखा गया है सीबीएसई के द्वारा, तो उसी के बारे में यहाँ पे ये चर्चा की गई है। ओके, तो ज़्यादा कुछ नहीं है इसके अंदर, ज़्यादा इंपॉर्टेंट भी नहीं है जो कि आपको ध्यान रखना है। नाउ आते हैं एक इंपॉर्टेंट आर्टिकल की तरफ। आपने पिछले कुछ दिनों में एक व्यक्ति का नाम काफ़ी ज़्यादा सुना होगा, फादर स्टैन स्वामी का नाम नहीं सुना है? चलो मैं आपको पिक्चर दिखाता हूँ तो आप देख के पहचानोगे। ये हैं फादर स्टैन स्वामी, आपने इनका इमेज देखा होगा, इनकी अभी हाल ही में डेथ हो चुकी है, उसी वजह से ये व्यक्ति काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में कवर किए जा रहे हैं। तो देखो भीमा कोरेगांव एक केस हुआ था, पहले हम लोग भीमा कोरेगांव केस को समझेंगे, देन उसके बाद फादर स्टैन स्वामी का क्या रोल रहा है इसके अंदर समझेंगे, ठीक है। फिर उसके बाद इनके ऊपर क्या चार्जेस लगे, फिर इनको आज के टाइम पर आप लोग देख पाओगे क्या हुआ कि डेथ हो गई है इनकी। और अब ये आर्टिकल क्या बोलता है, आर्टिकल ये बोलता है कि जो जुडिशरी है उसके अंदर कहीं ना कहीं कमी है, क्योंकि जुडिशरी के द्वारा सही से स्टेप्स नहीं उठाए गए, क्योंकि जो डेथ है ये नहीं होनी चाहिए थी, लेकिन ये डेथ ये होती हुई नज़र आएगी क्योंकि ये व्यक्ति बीमार था, इस व्यक्ति को काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स थी, ये व्यक्ति पहले से ही मांग कर रहा था कि मुझे इलाज करवाना है, लेकिन यहाँ पर इन चीज़ों के ऊपर फोकस ही नहीं किया गया। तो यहाँ पर जुडिशरी को कहीं ना कहीं थोड़ा सा क्रिटिसाइज़ किया गया है, उसी को लेकर ये चर्चा आपको देखने को मिलेगी। चलो पहले हम लोग समझते हैं भीमा कोरेगांव केस के बारे में। तो देखो मैं आपको एक चीज़ और बता दूं, ये जितने भी नोट्स आपको देखने को मिलेंगे वो आपको न्यूज़पेपर के पीडीएफ में भी मिल जाते हैं, साथ ही साथ सारे नोट्स जो पिक्चर्स हैं वो आपको दूसरे Telegram channel Deepak Yadav education notes वाले चैनल पर भी मिल जाते हैं। तो आपको ध्यान रखना है, आपको नोट्स वाला चैनल भी ज्वाइन कर लेना है, दोनों ही चैनल को ज्वाइन करना है, क्योंकि वीडियो के जो नोटिफिकेशंस वगैरह हैं वो सब आपको इस वाले चैनल पर मिलते हैं, बाकी जो नोट्स वगैरह हैं वो सब आपको यहाँ पर मिल जाते हैं, तो इसके बारे में ध्यान रखना है। मैं जो है आप कह सकते हो कि वाप यहाँ पे क्यों आया हूँ, क्योंकि जो भीमा कोरेगांव बैटल है वो मैं पीडीएफ में ये पिन करना भूल गया हूँ, तो कोई बात नहीं, जब पीडीएफ आपको मिलेगी तो उसमें पिन कर दूंगा, बाकी नोट्स आपको यहाँ पर देखने को मिल पाएंगे। पहले हम लोग इस बैटल को समझते हैं। तो ये जो भीमा कोरेगांव केस है ये आपके प्रीलिम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से भी इंपॉर्टेंट है, जीएस पेपर वन के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, मॉडर्न हिस्ट्री इंडियन हिस्ट्री के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। देखो ये एक आप कह सकते हो कि बैटल हुई थी, एक तरीके से युद्ध हुआ था 1818 में, 1 जनवरी 1818 की बात है। एक बैटल लड़ी गई थी किस किस के बीच में, पेशवा फोर्सेस के बीच में और ब्रिटिश के बीच में। पेशवा आपको उस समय महाराष्ट्र के अंदर देखने को मिल पाएंगे, तो इनके बीच में ये लड़ाई हुई थी। अब आपको ध्यान रखना है जो ये ब्रिटिश आर्मी थी एक साइड और दूसरी टाइम में पेशवा फोर्सेस थी, तो ब्रिटिश आर्मी में आपको दलित सोल्जर्स देखने को मिलेंगे। अब ये दलित सोल्जर्स क्यों चले गए ब्रिटिश आर्मी में, तो इसको भी हम डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पे दलित सोल्जर्स आपको देखने को मिल पाएंगे और एक तरीके से दलित सोल्जर्स को आप कह सकते हो लोअर कास्ट की तरह यहाँ पर देखने को मिलेगा, उसको इंडिकेट किया गया है। और जो ये ब्रिटिश एक तरीके से जो पेशवा वाली आर्मी थी, पेशवा आर्मी के अंदर सारे अपर कास्ट वाले लोग देखने को मिलेंगे, ब्राह्मण लोग देखने को मिलेंगे, ऐसा यहाँ पे बताया गया है। नाउ अब इंसिडेंट क्या होता है, जो पेशवा बाजीराव टू हैं ये महार कम्युनिटी को इंसल्ट करते हैं, एक तरीके से जो महार कम्युनिटी है उसको बुरी तरह से इंसल्ट करते हैं, उनको उनकी सर्विस से निकाल देते हैं। तो ये जो महार कम्युनिटी है क्या करती है, ये जो लोअर कास्ट वाले लोग हैं जैसे मैंने आपको बताया, ये लोग क्या करते हैं, ये लोग जाकर ब्रिटिश आर्मी को ज्वाइन कर लेते हैं। जैसे कि मैंने बताया जो दलित सोल्जर्स हैं वो ब्रिटिश आर्मी में चले जाते हैं, जो महार कम्युनिटी है ये बेसिकली यही है, तो ये ब्रिटिश आर्मी में चली जाती है, इसको ज्वाइन कर लेती है। और ब्रिटिश में जाने के बाद ये मतलब खुद की कंट्री में आप कह सकते हो पेशवा से लड़ाई करती है। तो पेशवा से लड़ाई होने के बाद जो ये ब्रिटिश आर्मी यानी कि जो ये महार कम्युनिटी है, ये इन दोनों के बीच में जब लड़ाई होती है तो ध्यान रखना लड़ाई किसके बीच में हो रही है, पेशवा और महार कम्युनिटी के बीच में। और इस लड़ाई के अंदर महार कम्युनिटी जीत जाती है, यानी कि जो दलित लोग हैं वो जीत जाते हैं। और यहाँ पर कहना यह है इस पूरे के केस को, ये एक जीत है किसके ऊपर, कास्ट बेस्ड डिस्क्रिमिनेशन के ऊपर, यानी जो कास्ट को लेकर काफ़ी ज़्यादा भेदभाव देखने को मिलता है तो उसके प्रति एक जीत ये देखने को मिल पाएगी, क्योंकि दलित के खिलाफ काफ़ी ज़्यादा भेदभाव देखने को मिला। नाउ फिलहाल यहाँ पर दलित ने क्या करा, लोगों ने इन्होंने ब्रिटिश को ज्वाइन किया, आर्मी को ज्वाइन किया और उसके बाद पेशवा को हराया भी और अपनी एक जीत हासिल करी। नाउ आप कह सकते हो ये एक ऐसी बैटल थी, इसको आखिरी बैटल बोला जाता है एंग्लो मराठा वॉर का, थर्ड एंग्लो मराठा वॉर का एक आखिरी युद्ध बोला जाता है, तो उसके बारे में आपको ध्यान रखना है। अब आपको मैंने एक चीज़ बताई, वो यह है एक जनवरी उन्नीस सौ सॉरी एक जनवरी अट्ठारह सौ अट्ठारह की बात है, ये जो है पूरा का पूरा बैटल लड़ाया गया था। लेकिन अब क्या हुआ कि इसको 200 साल हो चुके थे, कब, 1 जनवरी 2018 को। तो आपको ध्यान रखना है ये 2018 की बात है। तो 1 जनवरी 2018 को वापस से सब लोग जो भीमा कोरेगांव है, भीमा कोरेगांव क्या है बेसिकली, भीमा कोरेगांव नाम क्यों पड़ा है, क्योंकि भीमा कोरेगांव एक डिस्ट्रिक्ट है पुणे के अंदर, तो उसी वजह से वहीं पर ये सब कुछ हुआ था, वहीं पे बैटल लड़ी गई थी, उसी वजह से यहाँ पे इस केस का नाम भीमा कोरेगांव दिया गया है, इसको भीमा कोरेगांव बैटल भी बोलते हैं। नाउ 2018 में क्या हुआ, 1 जनवरी 2018 में इस बैटल को 200 साल पूरे हो चुके थे। तो यहाँ पर लोगों ने एक तरीके से याद के लिए, उसको याद करने के लिए, साथ ही साथ दलित लोगों के अंदर एक एंकरेजमेंट एंकरेजमेंट करने के लिए कि हाँ दलित लोग किसी से कम नहीं है, ये सबसे आगे हैं, क्योंकि इन्होंने यहाँ पर एक जीत हासिल करी थी, तो उसके लिए यहाँ पर लोग इकट्ठे हुए थे, एक मूवमेंट चलाया जा रहा था। तो उसी बीच में क्या हुआ, जब ये मूवमेंट चलाया जा रहा था सब लोग इकट्ठे थे, तो ये जो फादर स्टैन स्वामी थे, आपको ध्यान देना है, ये व्यक्ति, ये उन्होंने यहाँ पर भाषण दिया और भाषण ऐसा खतरनाक दिया कि जो कि आप कह सकते हो कि काफ़ी भड़काऊ भाषण था और वहाँ पे हिंसा क्रिएट हो गई, आपस में लड़ाई हो गई है, वहाँ पर वॉयलेंस क्रिएट हो गया और वॉयलेंस क्रिएट होने के बाद वहाँ पे एक व्यक्ति की जान भी चली गई। ठीक है, तो ये सारी सिचुएशन देखने को मिली। जब इनको फिर यहाँ पे हुआ क्या, ये सारी सिचुएशन जब 2018 में कंडक्ट हो गई तो 8 अक्टूबर 2020 में जो एनआईए है, नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी, उन्होंने यहाँ पर इनके ऊपर यूएपीए के चार्जेस भी लगा रख दिए।
यानी अनलॉफुल एक्टिविटीज़ प्रिवेंशन एक्ट के बारे में चार्जेस लगा दिए। मतलब कि ये ऐसा कार्य कर रहे हैं जिससे कि इंडिया की इंटीग्रिटी, सोवरेनिटी को यहाँ पे खतरा हुआ है, उसको नुकसान पहुँचा है, और वही सारे चार्जेस यूएपीए के अंदर चार्ज करे जाते हैं। तो इनके ऊपर फिर बहुत सारे ऑलरेडी चार्जेस लगते गए, केसेस लगते गए। यू एन आई ए ने यूएपीए का लगा दिया, उसके बाद इनके ऊपर और भी बहुत सारे चार्जेस लगाए गए, जिससे कि आप कह सकते हो कि 10 अक्टूबर 2020 आया, इनको चक्कर काटने पड़े बार बार अदालत में, बेल वगैरह उन्होंने मांगने की कोशिश करी काफ़ी ज़्यादा, लेकिन बेल वगैरह इनको मिली नहीं। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें देखने को मिली थी, तो आपको ध्यान रखना है। यहाँ तक समझ में आया। अब क्या हुआ, इनकी अभी चार दिन पहले डेथ हो गई है, उसी वजह से इनको न्यूज़ में कवर किया जा रहा था। बोला ये जा रहा है जुडिशरी ने सही से इनके ऊपर फोकस नहीं किया, क्योंकि ये जो व्यक्ति है ये बीमार था, इसको पार्किंसन डिजीज़ थी। पार्किंसन मतलब कि इसको, इनको भूलने वाली बीमारी थी, और जब ये भूलने की बीमारी थी तो इसकी वजह से ये और भी बहुत सारा काम जो अपना था कर, करना चाहिए था वो नहीं कर पाते थे। ठीक है, इनफैक्ट वहाँ पे एक सेकंड में आपको दिखाता हूँ वो एग्जैक्टली कहाँ पर लिखा हुआ है। ये आप लोग देख सकते हो, जो ये स्टैन स्वामी एक फादर हैं बेसिकली, यहाँ पे क्रिश्चियन को फॉलो करते हुए नज़र आते हैं ये। तो ये पार्किंसन डिजीज़ से पीड़ित थे, तो इनको भूलने वगैरह बीमारी थी, साथ ही साथ बहुत ज़्यादा कमज़ोरी भी थी, वीकनेस भी थी। इनफैक्ट ये चम्मच नहीं पकड़ सकते थे, लिख नहीं सकते थे, चल नहीं सकते थे, नहा नहीं सकते थे, ऐसी सिचुएशन थी, काफ़ी मतलब वीक पर्सन थे। तो क्या हुआ कि इनके ऊपर एक तरीके से इन्होंने काफ़ी ज़्यादा फोकस किया कि हाँ मुझे इलाज करवाना है, इन चीज़ों के ऊपर फोकस करते हुए, एक क्योंकि ये तो जेल में थे, फिर इनके ऊपर इन्होंने काफ़ी सारा बेल वगैरह मांगने की कोशिश करी कि हाँ हेल्थ के ऊपर ध्यान देना है। तो लेकिन ऐसा यहाँ पे बार बार जुडिशरी के द्वारा इसको एक तरीके से नकारा गया और जुडिशरी ने इस चीज़ के ऊपर कभी फोकस ही नहीं किया। और उन सब चीज़ों की वजह से हुआ क्या है कि उन सब चीज़ों की वजह से इनकी डेथ हो गई है। जब इनको एडमिट किया गया तो इनकी डेथ हो गई, आ, मतलब ट्रीटमेंट कराने गए थे, तो उसी वजह से ये व्यक्ति न्यूज़ के अंदर देखने को मिलेंगे। तो इसके बारे में आपको ध्यान रखना है। इनके ऊपर चार्जेस बहुत सारे लगे थे, वो सब यहाँ पर जो मैंने आपको बताया है वो सारी चीज़ें यहाँ पे बताई गई हैं, जैसे कि यूएपीए के चार्जेस लग गए थे और भी बहुत सारी चीज़ें भीमा कोरेगांव बैटल के बारे में समझाया गया क्या था, फादर स्टैन स्वामी ने क्या किया था, तो ये ऑलरेडी मैंने आपको काफ़ी आसान शब्दों में समझा दिया है। तो I hope आपको ये क्लियर हो गया होगा। ओके, नेक्स्ट आर्टिकल बात करता है तालिबान के बारे में। अगेन वही जो कि अभी हमने डिस्कस किया कि तालिबान जो है अपने पैर पसारता हुआ नजर आएगा अफगानिस्तान के अंदर, काफ़ी ज़्यादा कंट्रोल करते हुए यहाँ पर देखने को मिला है। तालिबान ने काफ़ी ज़्यादा कंट्रोल कर लिया है, उसी के बारे में आर्टिकल है जो कि अभी हम लोगों ने डिटेल में देखा था, अभी पिछले थोड़ी देर पहले जो देखा था। उसके बाद आता है पेज नंबर सेवन के ऊपर, that is ओपेड सेक्शन। यहाँ पे एक आर्टिकल आपको देखने को मिलेगा जो कि बात करता है चैलेंजिंग नेगेटिव सोशल नॉर्म्स के बारे में। अब यहाँ पे क्या है, अभी देखो 11 जुलाई को वर्ल्ड पॉपुलेशन डे सेलिब्रेट होना है, तो उसी के रिगार्डिंग ये आर्टिकल लिखा गया है एक ऑथर के द्वारा, नाम है अर्जेंटीना।
मैटवेल पिकिन। तो यहाँ पे आप देख पाओगे ये बोला गया कोविड नाइन्टीन पैंडेमिक के जो ये भारी समय चल रहा है, इस ट्रबल टाइम्स में भी जो वर्ल्ड पॉपुलेशन डे है वो 11 जुलाई को देखने को मिलेगा। इस ये कुछ पॉजिटिव न्यूज़ लेकर आ रहा है भारत के अंदर। वो क्या है, क्योंकि भारत जो है एंटर कर चुका है एक डेमोग्राफिक स्वीट स्पॉट के अंदर। क्योंकि यहाँ पर क्या हुआ है, अगर हम लोग बात करें दो बीस से तीस साल की, तो लगभग हाफ ऑफ द इंडिया का पॉपुलेशन, यानी कि इंडिया की जो भारत की जनसंख्या है उसकी हाफ जनसंख्या आप देख पाओगे वो उनतीस साल से कम उम्र की है। उसी वजह से इसको एक यूथ कंट्री भी बोला जाता है, क्योंकि यहाँ पर आपको जवान ज़्यादा देखने को मिल पाएंगे। तो 29 ईयर्स ऑफ एज से कम के लोग सबसे ज़्यादा देखने को मिलेंगे, मतलब जनसंख्या आधी इंडिया की सारी यंगेस्ट पीपल ही आपको देखने को मिलेंगे। तो ये जो यंग पीपल हैं, इसका मतलब क्या है, देखो इसका मतलब ये है कि कंट्री की इकोनॉमिक ग्रोथ वगैरह वो आने वाले टाइम पे ज़्यादा बेटर देखने को मिलेगी। कंट्री की प्रोग्रेस ज़्यादा होनी चाहिए as compare to the other countries, जहाँ पर बहुत ज़्यादा जो पॉपुलेशन है वो बूढ़े लोगों की है, तो वहाँ पर तो इकोनॉमिक ग्रोथ वगैरह इतनी देखने को मिलेगी नहीं। तो ये सारी चीज़ें इंडिया के अंदर होनी चाहिए और इंडिया के अंदर इसका बेनिफिट होता हुआ भी नज़र आएगा। उसी के साथ यहाँ पर यह भी बोला गया है इन लोगों को और ही बहुत सारे राइट्स और चॉइसेस प्रोवाइड करवानी चाहिए, इनको हक देना चाहिए कि अपना ये पूरा पोटेंशियल लगा सकें। साथ साथ इनको अपने राइट्स देने चाहिए, किसी एरिया में सेक्सुअल और रिप्रोडक्टिव जो हेल्थ राइट्स हैं वो प्रोवाइड करवाने चाहिए। ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, क्योंकि होता क्या है अभी यहाँ पर देखो वो सारी चीज़ों को भी आप कह सकते हो हिट किया गया है, जैसे कि बहुत सारी लड़कियाँ हैं जिनकी जल्दी शादी कर दी जाती है, तो यहाँ पर पहली शादी के पहले साल में यहाँ पर आप कह सकते हो प्रेग्नेंट हो जा रही हैं। तो एज इसकी वजह से यहाँ पर ये बहुत सारी प्रॉब्लम्स आपको क्रिएट होती हुई नजर आएंगी। मैटरनल डेथ बहुत हो रही है, माओ की डेथ हो रही है, बच्चों की डेथ हो रही है, ऐसा भी सिनेरियो भी आपको देखने को मिल पाएगा। तो उसी की वजह से सेक्सुअल और रिप्रोडक्टिव हेल्थ एंड राइट्स सारे होने चाहिए व्यक्ति के ऊपर, क्योंकि हमारे पास डेवलपमेंट गोल्स भी हैं, उन गोल्स को हमें अचीव करना है, तो फिर हमें इन चीज़ों के ऊपर फोकस करना पड़ेगा। इंडिया की जो पॉपुलेशन ग्रोथ है वो आज के टाइम पर स्टेबलाइज कंडीशन में चलती हुई नज़र आएगी, ठीक है। हालांकि जो फर्टिलिटी रेट है वो थोड़ा सा कम होता हुआ आपको देखने को मिलेगा। फर्टिलिटी रेट मतलब एक माँ कितने बच्चों को जन्म दे रही है, तो जो ये फर्टिलिटी रेट है लगभग 2.2 चिल्ड्रंस का आपको देखने को मिलेगा। ये जल्दी रिप्लेस करने वाला है, ये 2.1 चिल्ड्रन का होने वाला है टोटल फर्टिलिटी रेट, ठीक है। इसके बारे में आपको देखना है। उसी के बाद यहाँ पे बोला गया है जो सोशल नॉर्म्स हैं ये एक बहुत बड़ा चैलेंज है। ये जैसे जैसे तेज़ी से सोशल नॉर्म्स चेंज हो रहे हैं ये एक बहुत बड़ा चैलेंज हो जाता है भारत के लिए, और इसी की वजह से हम लोगों को भी कुछ चीज़ें अडॉप्ट करनी पड़ेंगी और इंडिया को जो है अगली जो जनरेशन आने वाली है उसके लिए यहाँ पर चीज़ों को एड्रेस करके चलना पड़ेगा, क्योंकि अगली जनरेशन काफ़ी इंपॉर्टेंट होगी, वही लोग कंट्री को आगे बढ़ाने वाले हैं। फॉर एग्जांपल जो इंडिया की पॉपुलेशन है आज के टाइम पर स्टेबलाइजिंग स्ट्रेटजी के अंदर आपको देखने को मिल पाएगी। तो यहाँ पर क्या है, लोगों के पास जो है मैन और गर्ल्स हो गए, उनके पास अपने हक देने, साथ ही साथ जो सेक्सुअल और रिप्रोडक्टिव हेल्थ राइट्स है वो इन लोगों को मिलना चाहिए। वेमेन को जो पास अगर हम बात करें, वेमेन के पास एक तरीके से अपनी फैमिली को, जो फैमिली साइज़ है उसको चूज़ करने का पूरी तरह से राइट होनी चाहिए कि मेरी फैमिली कितनी होनी चाहिए, कितने बच्चे होने चाहिए, मतलब इस तरीके से फैमिली प्लानिंग के रिगार्डिंग यहाँ पर जो है पूरे के पूरे राइट्स होने चाहिए वेमेन के पास, ऐसा यहाँ पे बोला गया है।
ऐसा ना हो कि फोर्सफुल कोई मेथड अपनाते हुए नज़र आए जहाँ पर बच्चे ज़्यादा हों, फैमिली लेवल ज़्यादा बढ़ा हुआ नज़र आए, ठीक है। इनके रिगार्डिंग यहाँ पर राइट्स वगैरह वुमेन के पास भी होने चाहिए, जो कि काफ़ी अच्छे तरीके से वर्क करता हुआ नज़र आएगा। और उसके बाद जो वुमेन और गर्ल्स हैं, एक तरीके से यहाँ पर आपको देख पाओगे इनके इनको पावर देनी चाहिए कि ये लोग अपनी चॉइस रख सकें। और इसी के साथ यहाँ पर आप कह सकते हो कि जो प्रेगनेंसी वगैरह है वो प्रिवेंट कर सकें, या फिर अगर चाहता है कोई उस बर्थ को कंट्रोल करना तो उस बर्थ को कंट्रोल कर सके, क्योंकि ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। क्योंकि बच्चा पालना किसे है, बच्चा पालना है उस प्रेग्नेंट को, ठीक है, उस माँ को बच्चा पालना है, तो वो क्या कर सकती है, उसके पास ये बर्थ कंट्रोल के हक पूरी तरह से होने चाहिए। साथ ही साथ जो ये कोविड नाइन्टीन पैंडमिक है, इसने तो हमें बताया कि हमारा जो हेल्थ सेक्टर है, हेल्थ सिस्टम है, ये काफ़ी बुरी तरह से कह सकते हो वर्क कर रहा है आज के टाइम पर। हेल्थ सिस्टम हमारा काफ़ी ज़्यादा कमज़ोर है, ऐसा भी आपको देखने को मिलेगा। ऐसा क्यों? क्योंकि हेल्थ सिस्टम की वजह से अगर हमारा हेल्थ सिस्टम मजबूत होता तो हम लोग को इतनी प्रॉब्लम्स क्रिएट होती हुई नहीं नज़र आती, लेकिन हेल्थ सिस्टम हमारा बेकार सा है, ठीक है, एक तरीके से यहाँ पे पैसा खर्च किया नहीं गया है, उसी की वजह से केसेस वगैरह ज़्यादा तेज़ी से बढ़े हैं और जो सिनेरियो है वो और ज़्यादा क्रिटिकल देखने को मिला है। उसी के साथ पैंडमिक से पहले भी आपको देखने को मिलेगा हेल्थ सिस्टम हमारा कुछ इतना अच्छा था नहीं, लेकिन पैंडमिक के बाद तो पता चल गया है कि भाई इसके ऊपर काम करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। पिछले 20 सालों में अगर हम लोग बात करें तो इंडिया ने काफ़ी कुछ गेन किया है, ठीक है, लेकिन यहाँ पे आने वाले टाइम पे भी इंडिया को काफ़ी कुछ गेन करना है। लेकिन अगर हम लोग बात करें गेन के अंदर तो इंडिया ने क्या गेन किया, तो मैटरनल डेथ वगैरह थोड़ी सी कम हो चुकी हैं। अगर हम बात करें लगभग नाइनटीन नाइन्टी नाइन की, तो जो मैटरनल डेथ है वो ज़्यादा होती थी, जैसे कि यहाँ पे जो माँ है बच्चा जन, जन्म देते हुए माँ की डेथ ज़्यादा हो जाती थी, ऐसा देखने को मिलता था। तो थोड़ा बहुत यहाँ पे अपग्रेड किया गया है, थोड़ा बहुत यहाँ पे जो डेथ है ये कम हुई है, हालांकि इसको हमें और भी कम करना है आने वाले टाइम पे, जो बाकी डेथ्स हैं डेथ हैं ये भी नहीं होनी चाहिए, ऐसा यहाँ पे बोला गया है, ठीक है। उसी के साथ यहाँ पर और क्या क्या चीज़ें हैं, जैसे कि आप लोग देख पाओगे कि जैसे कि मैंने बताया जो ये पॉपुलेशन वगैरह यहाँ पर आप कह सकते हो एक सिग्निफिकेंट फैमिली प्लानिंग का प्रोसेस भी होना चाहिए कि फैमिली प्लानिंग को देखना चाहिए कि कॉन्ट्रासेप्टिव वगैरह भी यूज़ करने चाहिए। एक तरीके जो कॉन्ट्रासेप्टिव प्लानिंग प्रिवेलेंस है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है, ये भी काफ़ी ज़्यादा इंप्रूव होता हुआ नज़र आया। यानी कि इंडिया ने जो भी चीज़ें गेन कर गेन करी हैं वो अगर हम लोग बात करें तो 2019-20 के अंदर जो कॉन्ट्रासेप्टिव मेजर्स हैं इनका काफ़ी ज़्यादा इस्तेमाल किया गया है, मतलब बर्थ को कंट्रोल करने के लिए जो भी चीज़ें लगती हैं उनका यूज़ ज़्यादा करते हुए यहाँ पर नज़र आए हैं, ठीक है। तो यहाँ पर ये सारी चीज़ें देखने को मिली है। तो उसी के साथ और क्या क्या चीज़ें बताई गई, कुछ पुअर इंडिकेटर्स भी हैं, मतलब कि यहाँ पर कुछ बहुत सारे चैलेंजेस भी हैं। वो चैलेंजेस क्या क्या हैं, सबसे पहले तो आप देख पाओगे 2030 तक हमारा गोल ये है, जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स हैं 17 गोल आपको ये देखने को मिलेंगे, उनको हमें अचीव करना है, ठीक है। तो कहीं ना कहीं उसके अंदर बहुत सारी चीज़ें रुकावट बनती हुई नज़र आती हैं। पहले तो ये है कि बहुत सारी जो बच्चियां हैं लगभग 15 से 19 साल के बीच में उन, उनकी शादी हो रही है और 15 से 19 साल के बीच में एक तरीके से वो उनका प्रेगनेंसी वाला स्टेज आ रहा है। तो आप समझ सकते हो कितनी कम उम्र में ये स्टेज देखने को मिल पा रहा है और ऐसा यहाँ पर बहुत सारी रिपोर्ट्स ने बताया है और ये डेटा बिल्कुल लेटेस्ट है, तो उसी के रिगार्डिंग बातचीत करी गई है। पहली बात तो गर्ल्स की शादी ना हो इतनी जल्दी जितनी जल्दी यहाँ पर एक कर दी जाती है, ठीक है, अट्ठारह साल होने से पहले ही शादी हो जाती है। फिर उसके बाद अपने फर्स्ट यहाँ पे आप कह सकते हो जो पहला साल है उसी में यहाँ पर पहला बच्चा हो जाता है। तो ऐसी प्रॉब्लम्स यहाँ पर देखने को मिल पाती हैं, खासकर इंडिया में आपको ऐसी चीज़ें देखने को मिलेंगी। उसी के साथ यहाँ पर इंडिया की जो रैंक है वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम जो ग्लोबल जेंडर गैप है गैप है उसके अंदर जो इंडिया की रैंक वगैरह है वो भी काफ़ी डाउन पहुंच चुकी है, ठीक है। यानी कि यहाँ पर आप कह सकते हो कि ग्लोबल जेंडर जो गैप है ये थोड़ा सा बढ़ा हुआ है, इसी को लेकर यहाँ पे बातचीत करी गई। और साथ ही साथ यहाँ पर यह भी बोला गया है अगर हम लोगों को गर्ल्स को थोड़ा सा ऊपर लेकर चलना है, थोड़ा सा आगे बढ़ाना है, तो उनको उनके लिए खासकर काफ़ी सारे पर्टिकुलर सेक्टर्स के अंदर थोड़ा सा ग्रोथ की तरफ काम करना पड़ेगा, जैसे कि एजुकेशन प्रोवाइड करवाना, स्किल्स देना, इन्फॉर्मेशन देना, कुछ सर्विसेज हो गई, ठीक है, कुछ चॉइसेस हो गई, उनके कुछ राइट्स हो गए, उनको प्रोवाइड करवाना, खासकर जो ये आप कह सकते हो सेक्सुअल और रिप्रोडक्टिव राइट्स हैं ये देना इनके हाथ में, फैमिली प्लानिंग के राइट्स इनके हाथ में देना। तो बहुत सारे राइट्स हैं जो कि हम लोग वुमेन के हाथ में दे सकते हैं, जिससे कि यहाँ पर काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स सिचुएशन जो है सही होती हुई नजर आएगी। उसके बारे में यहाँ पर ऑथर ने समझाया है। ओके, नेक्स्ट आर्टिकल, आज का लास्ट आर्टिकल जिसमें बोला गया है a long road for migrant workers. तो इसके बारे में काफ़ी बार डिस्कस किया है हमने, माइग्रेंट वर्कर्स के रिगार्डिंग बहुत सारे आर्टिकल्स पढ़े हैं। फिलहाल इसको डिस्कस मैं करने वाला नहीं था, लेकिन मैं आपको फिलहाल बता देता हूँ है क्या। तो माइग्रेंट वर्कर्स कौन होते हैं, जो कि एक पर्टिकुलर स्टेट से निकलकर, अपने घर से निकलकर जाकर दूसरी जगह पर काम कर रहा है। अब वो काम क्यों कर रहा है, क्योंकि उसके घर पर जो है जहाँ पर वो रह रहा है वहाँ पर ज़्यादा अच्छी फैसिलिटीज़ नहीं है, जहाँ पर का, अच्छा काम नहीं है, कारोबार नहीं है, ठीक है, इससे ये देखने को मिल जाती हैं। पहली दिक्कत तो यही है। लेकिन क्या है, जो ये माइग्रेंट वर्कर्स हैं आज के टाइम पर, इनके लिए सरकार काफ़ी कुछ करती हुई नज़र आएगी। लेकिन आज के टाइम पर जो भी सुप्रीम कोर्ट ने गाइडलाइंस दी हैं, ठीक है, उनमें यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा एक रोबो सिस्टम की ज़रूरत है, थोड़ा सा और मजबूत सिस्टम की हम लोग को ज़रूरत पड़ेगी। अब यहाँ पे बातचीत क्या क्या हो रही है, तो देखो पैंडेमिक के टाइम पे जो सबसे ज़्यादा दिक्कतें फेस करी हैं वो है माइग्रेंट वर्कर्स। जब से ज़्यादा प्रॉब्लम्स फेस करी हैं, आप लोगों ने देखा होगा लॉकडाउन्स वगैरह लगे, पैदल पैदल ये बेचारे घर तक गए हैं, ऐसी प्रॉब्लम्स यहाँ पर देखने को मिली हैं। तो उनके यहाँ पर आप कह सकते हो कि जितनी भी प्रॉब्लम्स फेस करी हैं उसके बारे में ये चीज़ें बताई गई हैं। देन उसके बाद आज के टाइम पर गवर्नमेंट काफ़ी सारे स्टेप्स ले रही है, जैसे कि one nation one ration card का सिस्टम दे दिया गया है कि एक राशन कार्ड होगा और कहीं पर भी आप जाकर उससे अपना जो भी फूड वगैरह है वो अवेल कर सकते हो। लेकिन दिक्कत यह है कि आपको ड्राई राशन मिलने वाला है, यानी कि जो माइग्रेंट वर्कर्स है पहले से ही पुअर क्वालिटी के अंदर आप देख पाओगे, मतलब कि एक तरीके से उनके पास पैसा वगैरह है नहीं, पहले से बहुत सारी प्रॉब्लम्स फेस कर रहे हैं। अब क्या है कि देखो उनको ड्राई राशन मिल रहा है, मतलब कि आपको जैसे गेहूं चावल मिल जाएगा, ठीक है, गेहूं चावल मिल रहा है तो क्या होगा, इससे दिक्कत यह है कि अब उनके पास बाकी इसकी प्रोसेसिंग के लिए पैसा नहीं है तो क्या करोगे। तो यहाँ पर एक स्टेप ये भी उठा सकते हैं हम लोग कि कुक्ड फूड प्रोवाइड करवा सकें कुछ लोगों को, ये दिन के हिसाब से, तो वो ज़्यादा बेटर होने वाला है। तो ये स्टेप उठाया जा सकता है, यानी जो ये सिस्टम है इनको और मजबूत करने की कोशिश करी जा सकती है, उसके बारे में चर्चा है। ड्राई राशन के अलावा, टॉप कोर्ट ने यहाँ पे डायरेक्ट किया स्टेट गवर्नमेंट को कि आप लोग कम्युनिटी किचन रन करो और उस किचन के अंदर कुछ कुक्ड फूड वगैरह प्रोवाइड करवा पाओ इन माइग्रेंट वर्कर्स को, जिससे कि इनको काफ़ी हद तक हेल्प मिल जाएगी, ठीक है। और यहाँ पर आप कह सकते हो इससे एम्प्लॉयमेंट वगैरह भी जनरेट होता हुआ नजर आएगा। और उसी के साथ यहाँ पर आपको मालूम होगा पिछले कुछ दिनों में माइग्रेंट वर्कर्स के रिगार्डिंग सुप्रीम कोर्ट ने यह भी बोला था कि जो आर्टिकल 21 के रिगार्डिंग यहाँ पर राइट टू फूड का हक, यानी खाना खाने का हक सभी लोगों को आपको देखने को मिलेगा। जो माइग्रेंट वर्कर्स हैं इनको भी राइट टू फूड का पूरा पूरा हक है। इसके लिए बहुत सारी स्कीम्स हैं, ठीक है, और बहुत सारे इनिशिएटिव्स हैं वो वर्क कर रहे हैं। अभी आप क्या कह सकते हो कि ये राशन वगैरह प्रोवाइड करवाने की डेट वगैरह भी बढ़ा दी गई है, लेकिन इन चीज़ों को थोड़ा सा और ज़्यादा मजबूत करना होगा। इन चीज़ों के अंदर भी जहाँ जहाँ लूप होल्स हैं उनको भरना होगा, ऐसा यहाँ पे स्टेटमेंट दिया गया आर्टिकल के अंदर। फाइनली यहाँ पर यह बोला गया जो ये टॉप कोर्ट है इसने रिकॉग्नाइज ये भी करा कि आज के टाइम पर ज़रूरत यह है कैश बेनिफिट की, यानी कि जो ये वर्कर्स हैं इनके अकाउंट में डायरेक्ट कैश ट्रांसफ़र कर दिया जाए, जिससे कि ये थोड़ा सा और ज़्यादा स्ट्रेंथन महसूस करें, अपने आप को थोड़ा सा और ज़्यादा मजबूत महसूस करें। लेकिन यहाँ पर आप कह सकते हो इसके रिगार्डिंग थोड़ा सा वर्क कम किया जा रहा है, तो इसके ऊपर भी फोकस करना चाहिए, ठीक है। तो उसी को लेकर ये चर्चा है कि जैसे जैसे हमारे पास इनिशिएटिव्स हैं उनको थोड़ा सा और ज़्यादा रोबस्ट बनाना चाहिए। यहाँ पे ये बोला गया है रिक्वायरमेंट यह है कि और ज़्यादा मजबूत करना काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। ओके, तो ये गा-, ये थे कुछ इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स, आई होप आपको ये क्लियर हो गए होंगे। इसी के साथ हम लोगों ने कर लिया है अपने न्यूज़पेपर एनालिसिस को समाप्त। तो मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day, thank you and जय हिंद।